Samsung 43 inch crystal UHD 4K smart LED TV पर कैसा दिखाई पड़ता है HD channel और कैसा दिखाई पड़ता है HD channel, जानेंगे इस वीडियो में। तो और एक नए वीडियो में आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं लखविंदर। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि सैमसंग का 43 inch UHD crystal 4K smart LED TV पर कैसे दिखाई पड़ता है HD channel और HD channel. हमने सारा कैटेगरी का चैनल जो है ऑलरेडी चेक करके इसमें दिखा है, वो चाहे न्यूज़ चैनल से हो, चाहे एंटरटेनमेंट चैनल से हो, वो चाहे स्पोर्ट्स चैनल हो, किसी भी तरह HD भी लगा के देखा और HD भी लगा के देखा है। तो आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ये 4K ये जो टीवी है सैमसंग का 43 inch crystal UHD 4K smart TV, इस पर कैसे दिखाई पड़ता है ये सारा HD और नॉन HD channels. तो चलिए वीडियो को बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। तो मैं अभी आपको कैटेगराइज बताने वाला हूँ कि कैसे दिखाई पड़ता है। वो बताने से पहले सबसे पहले आप इसको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये एक 4K TV है, ठीक है। इसका जो भी टेक्निकल पैरामीटर्स होता है बहुत हाई होता है। तो इसको आप पहले पॉइंट पे रख लीजिए कि टेक्निकल जितना भी पैरामीटर होता है, चाहे डिस्प्ले हो, चाहे कॉन्फ़िगरेशन हो, चाहे प्रोसेसर का बात करें, आप इतना प्राइस अगर पे करते हैं तो ऑब्वियसली आप एक हाई टेक्निकल पैरामीटर्स वाला टीवी आप परचेज किए हैं। तो इस टीवी पर आप लोगों ने HD channel और HD channel कैसा दिखाई पड़ता है, इसको लेके बहुत सारा कमेंट्स आप लोगों ने किए थे मेरा वीडियो पे कि कैसा दिखाई पड़ता है आप बताइए, तो इसलिए मैं ये वीडियो बनाना पड़ रहा है। तो चलिए सबसे पहले जो बात आता है इस पर कि वो तो मैं आपको बता दूंगा और या दिखा दूंगा कि मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर आप ऐसा क्वेश्चन करते हैं कि HD channel और HD channel कैसे दिखाई पड़ता है, ज़्यादातर लोग पूछते हैं HD channel सिर्फ बता दीजिए कैसा दिखाई पड़ता है। भाई देखिए, मेरा जो बात आपसे जो कर रहा हूँ, फ्रैंकली बात कर रहा हूँ कि अगर आपको सिर्फ एक टीवी लेके HD और नॉन HD channel देखना है, फिर आप 4K TV के साथ क्यों जा रहे हो, ठीक है। मतलब इतना प्राइस आपको इन्वेस्ट करने का मेरा हिसाब से ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अगर किसी भी 4K smart TV series पर जाते हो तो अभी ये जो रियलमी को छोड़ के अगर आप अच्छा से 4K TV लेते हो तो थर्टी थाउजेंड का ऊपर ही आपको अच्छा 4K TV मिलता है। तो इतना फिर प्राइस पॉइंट में आप क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हो अगर आपको सिर्फ HD यानी आप सेट टॉप बॉक्स लगा के देखना चाहते हो टीवी। जैसे कि मैंने आपको इसका पिछले वीडियो में बताया था कि अगर आप टीवी परचेज करने के लिए प्लान कर रहे हैं तो पहले आप असेसमेंट ये ज़रूर कर लेना कि आप जो टीवी को परचेज कर रहे हो वो टीवी को आप किस तरह यूज़ करना चाहते हो। अब जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप एक 4K TV ले रहे हो more than thirty thousand price purchase करके, और उस टीवी पर मतलब आपके पास हाई स्पीड इंटरनेट नहीं है, तो फिर आप उस टीवी को लेके करोगे क्या? क्योंकि इसमें सारा का सारा प्राइम वीडियो सपोर्ट करेगा, 4K वीडियो सपोर्ट करेगा। फिर अगर आपके पास हाई स्पीड इंटरनेट नहीं है तो फिर आप उस टीवी को लेके करोगे क्या? अगर आपको सिर्फ HD और SD channel देखना है तो आप किसी भी तरह का टीवी परचेज कर लो, बीस हज़ार के नीचे भी मिल जाएगा, पंद्रह हज़ार के नीचे भी मिल जाएगा, रेडमी वेडमी सब जो भी मिलता है, तो आप इस तरह ले सकते हो। तो अब चलिए पॉइंट पर आते हैं। अब ये जो टीवी है सैमसंग का 43 inch crystal UHD 4K smart LED TV, इस पर जो है मैं कैटेगरी वाइज आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं न्यूज़ चैनल लगाया। न्यूज़ चैनल में आपको HD चैनल भी है और SD चैनल भी है। ये HD channel okay, no issue. जब आप इस टीवी पर HD चैनल लगाता है कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको, अच्छा खासा विदाउट एनी नॉइज के आप साथ में आपको अच्छा सा पिक्चर प्रोड्यूस होता है, ठीक है। लेकिन जब आप उसी चैनल को HD चैनल लगा दोगे, यानी नॉन HD चैनल लगा दोगे, मैं बात कर रहा हूँ न्यूज़ चैनल का, उसमें आपको एंकर कौन है, गेस्ट कौन है, आपको मतलब रिकॉग्नाइज करना बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। यानी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट में डिफरेंस तो पता चलेगा, बट सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट जो है पिक्चर में ज़्यादा नॉइज आने लगता है, नंबर वन। अब बात करते हैं स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स में भी सेम है। जब मैं HD चैनल इसमें लगाया तो मेरे को अच्छा खासा पिक्चर जो है देखने को मिला। जैसे ही मैंने कुछ HD चैनल उसमें लगाया, यानी नॉन HD चैनल जैसे लगाया, प्लेयर को रिकॉग्नाइज करना मुश्किल हो गया मेरे लिए कि कौन ये प्ले कर रहा है अभी, चाहे वो क्रिकेट हो या फुटबॉल हो या हॉकी हो, कुछ भी लगा लीजिए, आपको प्लेयर रिकॉग्नाइज करने के लिए बहुत दिक्कत होता है इस टीवी पर। अब बात करते हैं ऐसे ही एंटरटेनमेंट, यानी कोई भी सीरियल लगा लीजिए, मूवी लगा लीजिए, उसमें भी सेम चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो यानी कोई मिलाकर बात ये है, आप अगर इस टीवी को ले रहे और आप सोच रहे हैं कि मैं HD चैनल इसमें देखूंगा, तो भाई आपका जो एक्सपीरियंस रहेगा बहुत बैड रहेगा। मैं ऑलरेडी देख चुका हूँ। मेरे पास जो सेटअप बॉक्स था, मैं बता दे रहा हूँ, एयरटेल का HD setup box है। हालांकि इसमें मैंने कुछ HD चैनल एक्टिव करके रखा है, कुछ SD चैनल एक्टिव करके रखा है, तो इसीलिए इस टीवी पर मैं HD चैनल और SD चैनल लगा के टेस्ट किया है और आपको उसी व्यूइंग का जो एक्सपीरियंस है आपके साथ शेयर किया है। तो कोई मिलाकर बात यह है, तो HD चैनल के लिए 4K TV purchase करने का आपको ज़रूरत नहीं है। तो यही था एक छोटा सा वीडियो आपको बताने के लिए कि आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया था वीडियो पे कि कैसा दिखाई पड़ता है ये चैनल, कैसे दिखाई पड़ता है वो चैनल। तो उम्मीद करता हूँ आपका डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।